नमस्कार मित्रों एवं बच्चों, आप सब कैसे हैं? आज मैं आपके सामने रुचिरा कक्षा सात सदाचार पाठ छः का अर्थ बताने आई हूँ। पाठ शुरू करते हैं। यस्मिन् देशे यः आचारः पारंपर्या क्रमागतः वर्णानां सान्तरालानां स सदाचार उच्यते। सदाचार मतलब होता है उत्तम आचरण। और अर्थ देखते हैं, जिस देश में, यस्मिन देशे सभी वर्ण वर्गों का तथा वर्गों के बीच आए उपवर्गों का परंपरा क्रम से जो प्राप्त व्यवहार होता है उसे सदाचार कहते हैं। इसका मतलब यह है कि जिस देश में जैसे वर्ग, बहुत सारे वर्ग बटे होते हैं, उसमें परिवार को मैं छोटा सा सम, उदाहरण देकर के समझाती हूँ कि एक परिवार में जैसे होता है कि पिता अच्छा आचरण व्यवहार करता है, उसका बेटा भी अगर अच्छा आचरण व्यवहार करता है तो उसी उसी से अपने पिताजी से उसने वो जो सीखा है अच्छा व्यवहार, उसी को सदाचार कहते हैं। ठीक है, अब दूसरे श्लोक पे आते हैं। श्वः कार्यमद्य श्वः कार्यमद्य कुर्वीत पूर्वाहे चापराहिकं नहि प्रतीक्षते मृत्युः कृतमस्य न वा कृतम। श्वः माने कल, कार्यमद्य माने कार्य, अद्य माने आज, कुर्वीत माने करना चाहिए, यानी कि जिस काम को आप कल करना चाहते हैं उसे आज ही कर लेना चाहिए। आने वाले कल का कार्य आज करें तथा दोपहर का कार्य सुबह करें। पूर्वाहे चा पराहिकम, है ना। नहीं प्रतीक्षते मृत्यु कृतमस्य न वा कृतम, अर्थात मृत्यु निश्चित रूप से प्रतीक्षा नहीं करती है। कृतम वा न वा कृतमस्य न वा कृतम, कि कार्य को किया गया है कि नहीं किया गया है, इसलिए कभी भी समय प्रतीक्षा नहीं करनी चाहिए। जो काम जितना जल्दी हो सके उसे संपूर्ण करना चाहिए, क्योंकि किसी भी समय मृत्यु आ सकती है और मृत्यु ये नहीं देखती कि कार्य हुआ है कि नहीं हुआ है। अगला देखते हैं। <clears throat> सत्यम ब्रूयात प्रियम ब्रूयात न ब्रूयात सत्यम अप्रियम। ब्रूयात माने बोलना चाहिए, सत्यम माने सत्य, सत्य बोलना चाहिए। प्रियम ब्रूयात प्रिय बोलना चाहिए, न ब्रूयात सत्यम अप्रियम, अप्रिय सत्य नहीं बोलना चाहिए।
न ब्रूयात सत्यम अप्रियम, अर्थात अप्रिय सत्य नहीं बोलना चाहिए। मतलब ऐसा सत्य जो दूसरों को अच्छा ना लगे, प्रिय ना लगे, वो नहीं बोलना चाहिए। प्रियम च नानृतम ब्रूयात एषः धर्म सनातनः। और प्रिय असत्य भी नहीं बोलना चाहिए कि ऐसा ना हो कि लोगों को प्रिय लगे और आप झूठ बोल दें, ऐसा नहीं करना चाहिए। <clears throat> एषः धर्म सनातनः, यह ही सनातन धर्म है। ठीक है, सत्य बोलना चाहिए, प्रिय बोलना चाहिए। सत्यम अप्रियम, और अप्रिय सत्य नहीं बोलना चाहिए, लेकिन प्रिय लगने वाला असत्य भी नहीं बोलना चाहिए। अब अगला देख, ऐसा हमारा सना, सनातन धर्म कहता है, सदाचार में यही पढ़ाया जाता है। ठीक है, अब आगे का देखते हैं। सर्वदा व्यवहारे स्यात् औदार्यम सत्यता तथा ऋजुता मृदुता चापि कौटिल्यम न कदाचन। मनुष्य के व्यवहार में हमेशा उदारता
होनी चाहिए। उसी प्रकार सत्य।
उदारता, सत्यता, उसी प्रकार सरलता और कोमलता भी होनी चाहिए। ऋजुता मृदुता चापि कौटिल्यम च कदाचनम। कुटिलता कभी भी मनुष्य के स्वभाव में नहीं होनी चाहिए। मनुष्य को अपने व्यवहार को हमेशा उदार, सत्यकर्मी और सरल और कोमल बनाना चाहिए।
अगर मनुष्य का स्वभाव सरल नहीं रहेगा तो उसे बहुत सारी कठिन परिस्थितियों का सामना करना पड़ेगा।
आगे देखते हैं। श्रेष्ठम जनम गुरु चापि मातरम पितरम तथा मनसा कर्मणा वाचा सेवते सततम सदा। श्रेष्ठ जन मतलब सज्जन लोगों की, गुरु की और माता पिता की हमेशा मन से, कर्म से और वचन से सेवा करनी चाहिए। सेवते माने सेवा, सततम माने हमें निरंतर और सदा माने हमेशा, निरंतर उनकी सेवा करनी चाहिए। सज्जन, गुरुजन और माता पिता की हमेशा मन से, कर्म से, उसी प्रकार वाणी से भी निरंतर सेवा करनी चाहिए। आगे, मित्रेण कलहम कृत्वा न कदापि सुखी जनः इति ज्ञात्वा प्रयासेन तदेय परिवर्जयेत। अर्थ देखते हैं।
मित्रेण, मित्र के साथ कलहम मतलब लड़ाई, कृत्वा न कदापि सुखी जनः मतलब मित्र के साथ कभी कोई झगड़ा करके सुखी नहीं होता। इति ज्ञात्वा प्रयासेन, अगर आप ऐसा जान जाते हैं तो उस झगड़े के प्रयास को हमेशा त्याग देना चाहिए। मतलब कि झगड़ा ना हो ऐसा प्रयास करना चाहिए, क्योंकि मित्र से कोई भी व्यक्ति झगड़ा करके सुखी नहीं होता है। अब हमारा सदाचार का पाठ यहाँ पे समाप्त हो गया। आगे बच्चे अभ्यास देख लेते हैं। प्रातः काले ईश्वरम स्मरेत, प्रातः काल में ईश्वर का स्मरण करना चाहिए। हाँ, आम। अनृतम ब्रूयात, झूठ बोलना चाहिए? नहीं, इसका उत्तर है नहीं। मनसा श्रेष्ठ जनम सेवते, मन से श्रेष्ठ जन की सेवा करनी चाहिए। हाँ, आम। उत्तर में आम लिखेंगे बच्चे। मित्रेण कलहम कृत्वा जनः सुखी भवति? न, नहीं, इसका उत्तर न है। प्रातः काले शय्याम न त्यजेत, प्रातः काल में शैया को नहीं तजना चाहिए, गलत है। प्रातः काल में शैया को छोड़ देना चाहिए, इसलिए इसका उत्तर नहीं होगा, ठीक है, न होगा। अब आगे का जो भी अभ्यास है बच्चे स्वयं करें। अगर मेरा ये प्रयास आप लोगों को अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद बच्चों, बाय बाय।